Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Google Sheet को लेकर के है D-count formula के बारे में थोड़ा सा सीखेंगे हम तो चलिए ये Google Sheet को open करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारे पास D-count formula हमने यहाँ पर use किया है अब ये देखिए, ये राजू है और इनकी ये यहाँ पर इन्होंने marks गिन किये है ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, ये राजू लिखा है हमने और subject 5 में राजू के कितने marks है, 55, 55, 90 से less है, ठीक है 90 से क्या है, less है, greater तो है नहीं, तो इसलिए यहाँ पर result जो दिखा रहा है वो 0 दिखा रहा है, देख सकते हैं, इसे मैं एक अलग color से highlight भी कर देता हूँ यहाँ पर result 0 है, ठीक है, जैसे ही मैं यहाँ पर इसको हटाता हूँ यहाँ पर इसको अटा दिया, यहाँ पर लिख दिया RAM, राम लिखा मैंने, तो यहाँ पर आ गया 1 देख सकते हैं, यहाँ चुका है 1, अब राम के subject 5 में कितने marks है, यहाँ पर देखिए 99, 99, 90 से greater है इसका मतलब किराम के subject 5 में, जो है, एक बार ऐसा मौका आया है, subject 5 में, अब एक ही बार आएगा, subject 5 का तो exam एक ही बार हुआ है तो यहाँ पर marks जो है 99 दिख रहे हैं, ठीक है, लेकिन यही चीज, आप देखिए, यहाँ पर exam है तो अगर मैं exam लिख दूँगा, तो यहाँ पर 0 हो जाएगा, तो result यहाँ पर आप देखिए, जैसे मैं exam लिख करके enterprise करता हूँ, तो result हो गया है 0 तो decount formula इसी तरीके से काम करता है, यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं कोई और नाम टाइप करता हूँ, ठीक है लाइक यहाँ पर लिखा मैंने महेश, महेश इस तरीके से लिख दिया हमने, अब महेश का कहीं भी 90 से एवब marks नहीं है, ठीक है अगर subject 5 की बात करें, तो यहाँ पर 90 से वब तो है नहीं, तो महेश लिख करके, जैसे ही मैं enterprise करूँगा, तो आप देखेंगे, यहाँ पर automatically 0 हो जाएगा तो result हो गया है 0, जैसा कि अब देख सकते हैं, ठीक है तो इसी तरीके से decount formula यूज होगा, अब मैं इसको use करके दिखाता हूँ, यहाँ पर लगाता हूँ decount, ठीक है अब decount के लिए मैंने क्या किया है, यहाँ पर लगाने से पहले आपको दिखा देता हूँ यह देखिए यह जो है, name of student है, subject 1, 2, 3, 4, 5, यह 5 subjects के marks हमने ले लिए हैं, ठीक है और अलग-अलग subjects में अलग-अलग marks दिए गए हैं, और यहाँ पर इसी title को हमने copy कर लिया है, ठीक है अब यहाँ पर decount formula यूज कर रहा हूँ, मैं condition यहाँ पर दे दिया है, condition आप अलग भी रख सकते हैं, जैसा कि देख सकते हैं, greater than 90 दिया है आप condition चेंज भी कर सकते हैं, भी मैं change करके भी दिखाता हूँ, तो decount formula क्या कहता है, कि यहाँ से आप पूरा का पूरा, यह जो range है, वो select कर लिजे, आपके data का पूरा range जो आपका database है, वो select कर लिजे, यह पूरा database select कर लिया, comma दे दिजे कौमा देने के बाद क्या करना है, आप कि subject के marks देखना चाहते हैं, एक particular व्यक्ति के, कि subject के marks देखना चाहते हैं, जो की इस database में शामिल है, तो मालेजे हम subject 2 का देखना चाहते हैं, ठीक है, तो यह subject 2 को हमने select कर लिया, इसके बाद कौमा देंगे, और इसके बाद आपको क् heading लिया हुआ है, और जहां पर आपके marks आएंगे, ठीक है, यह पूरी range आप select कर लिजे, आप देखें, condition कहां दी गई है, subject 5 में दी गई है, तो इसी के हिसाब से subject 5 का यह बताएगा, कि subject 5 में 90 से above है, या नहीं है, तो महेश का क्या subject 5 में, यह देखें, यह है महेश, क्या subject 5 में 97 है, 47 है, तो जाहिर सी बात है, यहान result आएगा 0, यह 0 आ भी रहा है, देख सकते हैं यहापे, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर, यहाँ पर लिख देता हूँ 95, ठीक है, अब यह जैसे ही 95 मैंने लिखा, तो यहाँ पर one result आजाता है, देख सकते हैं न, तो इस तरीके से equal to 80, 80 कर रहा हूँ मैं, ठीक है, enterprise कर दिया, अभी भी 1 है, क्योंकि 80 तो कभी भी 90 से कमी है, यहाँ पर greater than और equal to दिया, यानि 80 से greater हो या उसके बराबर हो, तो यहाँ पर वो संख्या हमें बताईए, अब केवल subject 5 की बात की गई है, तो subject 5 के ही बारे में यह बताएगा, ठीक है अगर मैं यही, तो इस तरीके से आप इसको पता कर सकते हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है, अगर मैं यहाँ पर नाम चेंज करता हूँ, जैसे माली जी यह तो महेश लिखा था, अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, S, A, N, J, U, तो क्या संजू का subject 5 में marks है, चेक करते हैं, यहाँ पर 0 है, तो संजू का देखिए, यहाँ पर इसको मैं select करके दिखा देता हूँ, देखिए, यह subject 5 है, 10 marks है, तो 10 तो 80 से कमी होता है, 80 के बराबर भी नहीं होता है, ठीक है, इसी तरीके से अगर यहाँ पर condition change करेंगे हम, तो automatically result भी हमारा change हो जाएगा, ठीक है, आप देखिए, यहाँ पर, आप देखेंगे, यह 99 है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं change करता हूँ, यहाँ पर मैं अगर केवल 80 कर देता हूँ, केवल 80, अब यह किसका है, यह देखिए, यह वाली range किसकी है, दुर्गेश की है, तो अगर मैं दुर्गेश की बात करू क्योंकि 80 से greater हो या 80 के बराबर हो तो यहाँ पर तो आपको result 80 के बराबर भी मिला है greater भले ना हो लेकिन बराबर तो है न तो इस वज़े से यहाँ पर one आ जा रहा है तो decount formula कुछ इसी तरीक से काम करता है आई होग की बात समझ में आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो share करें thank you for watching this video